आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप Google Translate का इउच करके इंगलिस को इंदी में, इंदी को इंगलिस में या अन्न किसी भी बासा को लिख कर, बोल कर या फिर फोटो किलिक करकर ट्रांसलेट कैसे कर सकते हैं तो इस वीडियो को लाश्ट तक देखते रहिए, एह वीडियो आपके लिए काफी एलफ़ुल होने वाली है यदि आपने Google Translate को अभी तक डाउनलोड नहीं किया है, तो आप Play Store में जाके Google Translate को डाउनलोड कर लें आप Play Store में जाएंगे, और यहाँ पे Google Translate टाइप करेंगे और यहाँ पे Install पे किलिक कर देंगे और इस टाइप से आप Google Translate को डाउनलोड कर लेंगे Play Store से यदि आपके पास Google Translate पहले से ही डाउनलोड है, तो आप Play Store में जाके उसे अपडेट कर लें क्योंकि आप जब अपडेट करेंगे तभी उसमें नए-नए Features एड़ होते हैं, और अपडेट कर लेने के बाद में आप Open कर लें अब आप जैसे ही Google Translate को Open करेंगे, तो इस टाइप का फेज ओपन होगा आपके सामने अब आप उपर यहाँ पर देख सकते हैं, English Language Select है एक साइट और दूसरी साइट Spanish Language Select है तो English से इंदी में ट्रांसलेट करेंगे हम, तो Spanish पर कलिक करेंगे यहाँ पर और यहाँ से इंदी बासा को Select कर लेंगे, और इंदी बासा के साइट में आप यह Download का आइकोन देख सकते हैं, यह यदि आप इस इस डाउनलोड पर कलिक करके यहां से इसे डाउनलोड कर लेते हैं, तो आप इसको offline भी यूज कर सकते हैं, जैसे आपके mobile में कभी इंटरनेट नहीं रहेगा, तब भी इंग्लिस में टाइप करेंगे और ये इंदी में translate करेंगा ऊके तो यहां पर टैप ऑन इंटर टेक्ष्ट पर खिलिक करेंगा और यहां पर गुड मॉनिंग टाइप करते हैं जैसे good morning अब यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं इस ने ट्रानसलेट कर दिया है उपर अम्ने इंग्लिस में टाइप किया था नीचे इसने इंदी में ट्रानसलेट कर दिया है सो पर बात देखा रहा है अब यहाँ पे इसके side में आप यह star کا icon देख सकते हैं इस पर क्लिक करेंगे तो इस वर्ड को यह अपनी डिक्सिनरी में सेप कर लेगा उके आप जब भी चेक करेंगे तो यह आपको डिक्सिनरी मिल जाएगा कि इसका मतलब क्या होता है आपको बार-बार इसको टाइप करके ट्रांसलेट नहीं करना पड़ेगा राइट और आप यहाँ पर यह copy का icon देख सकते हैं आप यहाँ से copy भी कर सकते हैं और कहीं पर paste भी कर सकते हैं copy करके राइट अब यहाँ पर हम back होंगे और यहाँ पर आपको यह pen जैसा icon देखेगा आप इस पर click करेंगे अब यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं यहाँ पर लिख सकते हैं इस type से आप लिख सकते हैं और उपर ये type होता जाएगा जैसे हम यह आपे yellow लिख देते हैं देखिए नीचे हमने yellow लिखा आज से और उपर yellow लिखा हो गया तो इस type से भी लिख सकते हैं आप अब यहां से हम back जाएंगे अब उपर आप देख सकते हैं English और Hindi दोनों language की बीच में आपको दो arrow के निसान दिख रहे होंगे आप इन पे click करेंगे इससे होगा क्या कि अभी ये English से Hindi में translate कर रहा था अब आपने इस पे click कर दिया तो अब ये Hindi से English में translate करेगा राइट तो इस पे click कर देंगे आप और ये जो pen का icon था इसके side में आप ये mic का icon देख सकते हैं आप इस पे click करेंगे तो इससे होगा क्या कि आप जो भी इंदी में बोलेंगे ये उसको English में translate करता जाएगा ये आप जो भी बहसा translate करना चाहते हैं उसमें बोलेंगे और ये जिस बहसा में आप सुनना चाहते हैं उस बहसा में translate करता जाएगा तो इस टाइप से भी आप translate कर सकते हैं और यहाँ पे camera के side में आप ये conversation का option देख सकते हैं इसका उपियोग यह है कि आप मान के चली किसी ऐसे बहकती से मिलते हैं जिसकी लेंग्वेज को आप नहीं समझ रहे हैं और बो भी आपकी लेंग्वेज को नहीं समझ रहा है तो इस ऑप्सन के जरी है आप उस बहकती से आसानी से बात कर सकते हैं चली मैं आपको करके दिखा और आहाँ पर करेंगे मे आपकी लेंग्वेज मांन गे चलिए रिंदी और सामने वाले बैक्ती की लेंग्वेज है अब आप समयने चाहते हैं अंपस में बात करना चाहते हैं राइट ऐसे उसके chant ये फिर उस बात को पूरा सुनेगा Google老師 और फिर उसके बाद में उस बात को English में ट्रांसलेट करके बोल के सुनाएगा उस सामने वाले परसन को राइट जैसे मैं आपको करके दिखा देता हूँ, आप यहाँ पे इंदी पे किलिक करेंगे आप देखिए हमने यहाँ पे कहा आप कहा रहते हैं तो इसने यहाँ पे इंग्लिस में ट्रांसलेट करके वेर डू यू लीब ट्रांसलेट कर दिया राइट अब इसकी बोलने की आवाज इसली नहीं आई क्योंकि हमने माइक लगा रखा है तो इस माइक के जरी यहाँ पे आवाज नहीं आ रही है आप यह दि करेंगे ऐसे में तो आपको आवाज आएगी राइट आप यहां पर बो कुछ कहना चाहता है इंग्लिस में बो आपसे इंग्लिस में कहाएगा और यह उसको इंदी में ट्रांसलेट करके आपको बोल के सुनाएगा राइट तो हम इंग्लिस बाली उप्सन पर किलिक करेंगे जैसे मान के चली उस सामने वाले परसन ने का वाटेज यूर नेम हमसे पूछा तो यह इसने यह इंदी में ट्रांसलेट कर दिया तुम्हारा नाम क्या है राइट और यह इसको बोल के सुनाएगा अमने माइक लगा रहा है जैसे कि मैंने आपको पहले बता तो इस टाइप से हम बात कर सकते हैं अब यहां पर आप इंदी और इंग्लिस लेंग्विज की बीच में यह आटो का ओफसन देख सकते हैं यदि आप इस फिक किलिक करेंगे तो इससे होगा कि आपको इंदी एंग्लिस लेंग्विज सेलेक्ट करनी नहीं पड़ेगी राइट आप जो भी ब ट्रांसलेट करके हमको बोल के सुना देगा उस बात को राइट तो इस टाइप से आटो का ओफसन इस टाइप से काम करता है कि आपको लेंग्विज सेलेक्ट करनी नहीं पड़ती यह आट इस टाइप से आप कनबर्सेशन को उप्योग कर सकते हैं अब हम बैक जाएंगे अ आप इसका उप्योग यह है कि मन के चली आप किसी भी चीज का फोटो कीच कर उसको ट्रांसलेट करना चाहते हैं या फिर आपके मोबाइल में पहले से कोई फोटो रखा हुआ है गैलरी में आपकी में और आप उसको ट्रांसलेट करना चाहते हैं तो उसको भी आप ट्रांस पर आपको यह सबसे लाश्ट में एक इंपोर्ट को ओफशन देखेगा आप इस पर किलिक करेंगे अब यहां पर जैसे मान के चली हमने एक यह फोटो ले लिया यह पहले से थे हमारे मोबाइल में आप हम इसको ट्रांसलेट करना चाहते हैं तो इसको भी हम ट्रांसलेट कर सक करना चाहते हैं तो आप यहां पर स्लेक्ट ओल पर क्लिक करेंगे और आप यहां पर देख सकते हैं हमने स्लेक्ट ओल पर क्लिक किया और इसने यहां पर ट्रांसलेट कर दिया यह सारे फोटो को तो इस टाइप से आप ट्रांसलेट कर सकते हैं तो इस टाइप से आप गूग थैंक्स पर वाचिंग बीडियो